नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम एक आंकिक प्रश्न को हल करते हैं और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि संलग्न चित्र में एक समान वैद्युत क्षेत्र वेक्टर ई की वैल्यू दी गई है 300 न्यूटन प्रति कूलाम और ये जो विद्युत क्षेत्र है यह एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में है। अब यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि बिंदुओं ए, बी तथा सी के एक्स तथा वाई निर्देशांक मीटर में दिए गए हैं। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट करना है VBA की वैल्यू, VCB की वैल्यू तथा VCA की वैल्यू को, यानी यहाँ पर हमें विभवांतर का मान ज्ञात करना है। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास एक निर्देशांक है, मूल बिंदु से अगर हम दाहिनी तरफ चलेंगे तो धनात्मक एक्स अक्ष होगा, मूल बिंदु से बाईं तरफ चलेंगे तो ऋणात्मक एक्स अक्ष होगा और मूल बिंदु से अगर ऊपर चलेंगे तो यहाँ पर वाई अक्ष होगा। अब यहाँ पर निर्देशांक पर तीन बिंदु दिए गए हैं ए, बी और सी, और यहाँ पर इनके निर्देशांक मीटर में दिए गए हैं। अब यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि जो विद्युत क्षेत्र की दिशा है वह ऋणात्मक एक्स अक्ष की दिशा में है, यानी विद्युत क्षेत्र का मान ऋणात्मक में दिया गया है। तो यहाँ पर इस वैल्यू को हम नोट कर लेंगे, यानी विद्युत क्षेत्र की जो वैल्यू हो जाएगी इसकी वैल्यू हो जाएगी vector E is equal to minus तीन सौ न्यूटन प्रति कूलाम। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है, तो यहाँ पर हमें विभवांतर की वैल्यू को कैलकुलेट करना है और सबसे पहले हम VBA की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर VBA की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखिए इसके लिए फार्मूला होता है vector E dot vector dx और इसी फार्मूले की सहायता से हम वेक्टर v की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे। अब यहाँ पर ये जो फार्मूला दिया गया है इसे हम थोड़ा सा एक्सपेंड भी कर सकते हैं, तो यहाँ से v की वैल्यू हो जाएगी E into d x cos theta.
अब यहाँ पर कॉस थीटा क्या है? तो विद्युत क्षेत्र और dx इनके बीच में बनने वाले कोण कॉस थीटा हो जाएँगे। अब यहाँ पर dx क्या है? तो देखिए, हमें यहाँ पर एक बिंदु आवेश को बिंदु ए से बिंदु बी तक लेकर के जाना है। तो यहाँ पर जो ले जाने में किया गया कार्य होगा वही विभवांतर कहलाएगा। यानी एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक स्थानांतरित करने में जो कार्य किया जाएगा वही विभवांतर हो जाएगा। और ए से लेकर के बी के बीच की जो दूरी होगी, लंबवत दूरी हो जाएगी, वही हो जाएगी dx। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि जो विद्युत क्षेत्र की दिशा है वह एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा में है, यानी यहाँ पर कुछ इस डायरेक्शन में विद्युत क्षेत्र है। तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र को हम कुछ इस प्रकार से दर्शा देंगे। तो ये हो गई विद्युत क्षेत्र की दिशा। और यहाँ पर जो dx की दिशा हो जाएगी वह dx की दिशा कुछ इस डायरेक्शन में हो जाएगी, यानी यहाँ पर x अक्ष से ऊपर की तरफ y अक्ष की दिशा में। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम विद्युत क्षेत्र को इस dx की लाइन में मिला दें तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र और dx के बीच में कितने अंश का कोण बन रहा है? तो यहाँ पर देखिए dx इस दिशा में है और विद्युत क्षेत्र इस दिशा में है, इन दोनों के बीच जो कोण बन रहा है इसका मान हो जाएगा 90 डिग्री। तो यहाँ पर आपको मालूम है कि अगर cos 90 डिग्री का मान ज्ञात करें तो cos 90 डिग्री का मान कितना होता है? देखिए cos 90 डिग्री का मान जीरो होता है। तो यहाँ से अगर इस जीरो की वैल्यू को इस फार्मूले में पुट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, पूरा मान जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से VBA की वैल्यू क्या हो गई, VBA की वैल्यू शून्य हो जाएगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने VBA की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, अब हम VCB की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर VCB की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए, मान लेंगे कि हमारे पास कोई बिंदु आवेश है और यह बिंदु आवेश बिंदु बी पर इस बार रखा हुआ है। तो अगर हमारे पास कोई बिंदु आवेश बिंदु बी पर रखा हो और इस आवेश को हमें बिंदु सी तक लेकर के आना हो तो जो कार्य किया जाएगा यह कार्य विभवांतर कहलाएगा और ये जो विभवांतर होगा इसे हम VCB कहेंगे। अब VCB की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो देखिए, इसके लिए फार्मूला होगा वैद्युत क्षेत्र गुणे दूरी, यानी उसी फार्मूले का हम इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर फार्मूले को हम लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए, जो हमारा वैद्युत क्षेत्र है वह ऋणात्मक में है, यानी वैद्युत क्षेत्र माइनस एक्स अक्ष की दिशा में है, तो वैद्युत क्षेत्र को हम ऋणात्मक में लिख देंगे। और अब हम दूरी की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, यानी यहाँ पर बिंदु बी से लेकर के बिंदु सी के बीच की जो दूरी होगी इसी दूरी को हम कैलकुलेट करेंगे। तो ये जो दूरी है इसे हम एक्स डी एक्स मान लेंगे। तो यहाँ पर dx की वैल्यू क्या होगी? देखिए, यहाँ पर ये जो निर्देशांक दिया हुआ है, सबसे पहले हम इस निर्देशांक की वैल्यू को ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर जो बाएं भाग में लिखा हुआ है इसे हम x1 लिखेंगे और यहाँ पर लिखा हुआ है इसे y1 लिखेंगे। इसके पश्चात यहाँ पर जो निर्देशांक लिखा हुआ है इसे हम लिखेंगे x2 y2।
अब यहाँ पर देखिए, हमें ये दूरी ज्ञात करनी है, यानी बी से लेकर के सी के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। तो दूरी ज्ञात करने के लिए एक फार्मूला होता है under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से देखिए x2 की वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है चार, तो यहाँ पर हम चार लिख देंगे। और यहाँ पर माइनस एक्स वन लिखा हुआ है और माइनस एक्स वन की वैल्यू दी हुई है माइनस तीन, तो माइनस माइनस प्लस होता है, तो यहाँ पर हम प्लस तीन लिख देंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे, प्लस यहाँ पर वाई टू लिखा हुआ है, वाई टू की वैल्यू चार है, तो यहाँ पर हम चार लिख देंगे। और वाई वन की वैल्यू कितनी है, चार है, तो यहाँ पर लिख देंगे चार माइनस चार और इसका हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब हम अंडर रूट करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी सात सतह, देखिए चार और तीन सात, सात का स्क्वायर उनचास होता है और यहाँ पर मान जीरो प्राप्त होगा और ये वैल्यू हो जाएगी dx की, तो यहाँ से dx की वैल्यू हो जाएगी सात। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें दूरी भी ज्ञात हो गई, यानी बी से सी के बीच की जो दूरी है वह भी ज्ञात हो गई और यहाँ पर हमें विद्युत क्षेत्र का मान पहले से ही ज्ञात है। तो यहाँ पर इस वैल्यू को हम इसी समीकरण में पुट कर देंगे। तो यहाँ से VCB की वैल्यू हो जाएगी, देखिए विद्युत क्षेत्र, और इसका मान दिया गया है माइनस तीन सौ न्यूटन प्रति कूलाम, तो यहाँ पर हम लिख देंगे तीन सौ। और यहाँ पर दूरी कितनी है, इसका मान दिया गया है सात मीटर। देखिए जितनी भी दूरियां हैं यह दूरियां मीटर में दी गई हैं, तो यहाँ पर जो दूरी हो जाएगी उसका मान दिया गया है सात मीटर। अब यहाँ पर देखिए इसी का हम गुणनफल ज्ञात करेंगे, तो यहाँ से VCB की वैल्यू हो जाएगी माइनस इक्कीस सौ और VCB का मात्रक क्या होगा, देखिए ये विभव है, विभवांतर है और विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। तो यहाँ से इस प्रकार से हमने VCB की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, अब हम VCA की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो VCA की वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए यहाँ पर जब हम VCA की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा विद्युत क्षेत्र गुणे दूरी, और इसी फार्मूले की सहायता से हम यहाँ पर वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर VCA लिखा हुआ है, VCA का क्या मतलब हो जाएगा, VCA का मतलब हो जाएगा VC माइनस VA, और यहाँ से हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो विद्युत क्षेत्र का मान कितना है, इसका मान है माइनस तीन सौ न्यूटन प्रति कूलाम, तो यहाँ पर इस वैल्यू को लिख देंगे, यानी माइनस तीन सौ न्यूटन प्रति कूलाम हो जाएगा। और दूरी कितनी होगी, तो देखिए निर्देशांक यहाँ पर समान दिए गए हैं, तो जो दूरी होगी यानी dx की वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी सात मीटर, यानी जो वी सी से लेकर के बी के बीच की दूरी थी वही दूरी सी से लेकर के ए के बीच की दूरी हो जाएगी, तो दूरी का मान हो जाएगा सात मीटर। अब यहाँ पर दूरी है और विद्युत क्षेत्र है, दोनों का मान ज्ञात है, तो यहाँ पर हम मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से VCA की वैल्यू हो जाएगी VCA is equal to minus इक्कीस सौ और इसका मात्रक कितना होगा? इसका मात्रक हो जाएगा वोल्ट। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने VCA की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर दिया गया है कि कैथोड की किरण नलिका में एक इलेक्ट्रॉन विरामावस्था से एक इलेक्ट्रोड से चलकर दूसरे इलेक्ट्रोड पर 10 की घात 7 मीटर प्रति सेकंड के वेग से पहुँचता है। अब यहाँ पर हमें कैलकुलेट करना है कि इलेक्ट्रोडों के बीच कितना विभवांतर है और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान दिया गया है और इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है इसे भी दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए, हमारे पास कैथोड की किरण नलिका है। यहाँ पर ऋणावेश है, यानी ऋणात्मक प्लेट है और यहाँ पर धनात्मक प्लेट है और यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकल करके एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड पर जा रहा है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऋणावेश है, यहाँ पर धनावेश है, तो इनके बीच में कुछ ना कुछ विभवांतर होगा और ये जो विभवांतर होगा तो हम इसकी वैल्यू को V मान लेते हैं। तो यहाँ पर इनके बीच में V विभवांतर है। अब यहाँ पर देखिए, इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रोड से यानी ऋणात्मक प्लेट से धनात्मक प्लेट की ओर जा रहा है, यानी एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड की तरफ़ जा रहा है और V विभवांतर के अंतर्गत जा रहा है। तो यहाँ पर V विभवांतर के अंतर्गत जा रहा है तो इसकी कुछ ना कुछ गतिज ऊर्जा होगी। तो यहाँ पर इस गतिज ऊर्जा को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो गतिज ऊर्जा होगी इसे हम K से व्यक्त कर देंगे और जो गतिज ऊर्जा का मान होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी E इंटू वी। E क्या है? एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश है उसकी वैल्यू है, और V यहाँ पर विभवांतर है, यानी दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच में विभवांतर की वैल्यू है। और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर एक। अब यहाँ पर प्रश्न में देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि विरामावस्था से एक इलेक्ट्रोड से चलकर दूसरे इलेक्ट्रोड पर जब जाता है तो इसकी जो स्पीड है वह 10 की घात सात मीटर प्रति सेकंड हो जाती है। यानी जब यह इस पर पहुँचता है, इस दूसरे इलेक्ट्रोड पर पहुंचेगा, तो ये जो इलेक्ट्रॉन है इसकी स्पीड 10 की घात सात मीटर प्रति सेकंड हो जाती है। तो यहाँ पर इस स्पीड के कारण जो गतिज ऊर्जा उत्पन्न होगी इसे भी हम कैलकुलेट करेंगे। तो गतिज ऊर्जा के लिए क्या फार्मूला होगा? देखिए इसके लिए फार्मूला हो जाएगा K is equal to half M V square, और इसी फार्मूले की सहायता से हम गतिज ऊर्जा को कैलकुलेट कर लेंगे। और ये हो जाएगा समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर देखिए, ये दोनों गतिज ऊर्जाएँ हैं, गतिज ऊर्जाएँ आपस में समान होंगी, तो यहाँ पर समीकरण एक और समीकरण दो के मान आपस में समान हो जाएँगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी E into V is equal to half M V square. अब यहाँ पर देखिए, हमें यहाँ पे कैलकुलेट क्या करना है, हमें यहाँ पर ये कैलकुलेट करना है कि ये जो दोनों इलेक्ट्रोड हैं इनके बीच में विभवांतर कितना है, यानी V की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर V की वैल्यू इसी फार्मूले से हम कैलकुलेट कर लेंगे। यहाँ से देखिए V के लिए फार्मूला हो जाएगा half M V square upon E.
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से V यानी विभवांतर की वैल्यू हो जाएगी एक बटे दो एम। एम क्या है? यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है और यहाँ पर दिया गया है 9.1 point one into ten raise power minus thirty one kilogram. इस वैल्यू को यहाँ पर हम लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर we square दिया गया है और we square की वैल्यू दी गई है दस की घात सात मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ पर दस की घात सात का हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, बटे में इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश है, इसकी वैल्यू को दी गई है। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी होती है? इसका मान होता है एक दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस नाइनटीन कूलाम। अब यहाँ पर हम इसी टर्म को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जब हम इस टर्म को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें मान प्राप्त हो जाएगा। देखिए, यहाँ पर एक बटे दो लिखा हुआ है, इसे लिख देंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है नाइन पॉइंट वन। देखिए, यहाँ से ये दशमलव और ये दशमलव गायब हो जाएगा तो इक्यानवे बटे सोलह हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दस की घात माइनस नाइनटीन नीचे लिखा हुआ है, यानी हर में लिखा हुआ है। इस वैल्यू को हम ऊपर लेकर के जाएँगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस थर्टी वन गुणे दस की घात नाइनटीन। और यहाँ से हो जाएगी दस की घात फोर्टीन। देखिए दस की घात सात का वर्ग दिया था तो इसे हम दो टर्म में लिख लेंगे, दस की घात सात गुणे दस की घात सात। तो यहाँ पे हो जाएगा दस की घात चौदह। अब यहाँ पर देखिए, इन सभी वैल्यू को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा इक्यानवे बटे बत्तीस गुणे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दस की घात उन्नीस गुणे दस की घात चौदह, इन दोनों को सबसे पहले सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा दस की घात माइनस इकतीस, और यहाँ से प्राप्त हो जाएगा दस की घात, देखिए नौ और चार तेरह, तेरह के तीन, एक और एक दो और एक तीन, तो यहाँ से तैंतीस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, जब हम इस पूरे टर्म को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें मान प्राप्त हो जाएगा 2.84 point eight four into ten raised power two. देखिए यहाँ पर तैंतीस है और यहाँ पर माइनस इकतीस है, तो यहाँ पर दस की घात दो प्राप्त हो जाएगा। और ये किसकी वैल्यू हो जाएगी? ये हो जाएगी v की वैल्यू। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से v की वैल्यू हो जाएगी v is equal to, यहाँ पर अगर 10 की घात दो को हम हटा देंगे तो यहाँ से दशमलव भी हट जाएगा, तो यहाँ से v की वैल्यू हो जाएगी दो सौ चौरासी वोल्ट। तो इस प्रकार से यहाँ पर इन इलेक्ट्रोडों के बीच कितना विभवांतर है, इस वैल्यू को भी हमने कैलकुलेट कर लिया। और कितनी वैल्यू है, देखिए इलेक्ट्रोडों के बीच जो विभवांतर होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी दो सौ चौरासी वोल्ट। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि संलग्न चित्रों ए तथा बी में निकायों की वैद्युत स्थितिज ऊर्जाओं की गणना कीजिए। अब यहाँ पर हमारे पास दो चित्र हैं ए तथा बी, तो सबसे पहले हम चित्र ए की बात कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए, चित्र ए में आपको एक वर्गाकार आकृति दिखाई दे रही है और वर्ग के चारों कोनों पर चार आवेश दिए हुए हैं। तो यहाँ पर इनके द्वारा जो निकाय निर्मित हो रहा है, इन निकायों की वैद्युत स्थितिज ऊर्जाओं की हम गणना करेंगे।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चार कोनों पर चार आवेश स्थित हैं तो इनके द्वारा कितने निकाय निर्मित हो रहे हैं? तो देखिए, ए और बी बिंदु पर आवेश स्थित है तो इनके द्वारा जो निकाय निर्मित हो गया, यह एक निकाय हो गया। तो यहाँ पर हम इसे लिखेंगे ए बी निकाय। इसी प्रकार से बी और सी बिंदु पर आवेश है, इनके द्वारा भी एक निकाय निर्मित हो रहा है तो इसे हम लिखेंगे बी सी निकाय। इसी प्रकार से सी और डी बिंदु पर आवेश स्थित है तो यहाँ पर हो जाएगा सी डी निकाय, और यहाँ पर डी और ए बिंदु पर भी आवेश स्थित है तो इसे हम कहेंगे डी ए निकाय। अब यहाँ पर आप इस चित्र में देखिए, यहाँ पर विकर्ण भी हैं, यानी विकर्णों पर भी आवेश है। देखिए यहाँ पर ए और सी ये विकर्ण है और इस पर भी आवेश है तो यह एक निकाय हो गया। इसी प्रकार से डी और बी यह भी एक विकर्ण है और इस पर भी आवेश है तो ये भी एक निकाय हो गया। तो यहाँ पर यहाँ पर पांचवा निकाय हो जाएगा एसी निकाय और छठवां निकाय हो जाएगा डीबी निकाय। यानी यहाँ पर जो आकृति निर्मित हो रही है, इसके द्वारा छह निकाय निर्मित हो रहे हैं। तो इन छह इकाय, निकायों के द्वारा जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जा है, इसकी वैल्यू को हम कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो देखिए, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा को कैलकुलेट करने के लिए फार्मूला होता है U is equal to one upon four pi epsilon zero Q one into Q two upon R, जहाँ आर क्या है? Q1 और Q2 के बीच की दूरियाँ हैं। और यहाँ पर हम Q1 और Q2 का मान पुट करते समय चिन्हों को ज़रूर लिखेंगे, चिन्हों को हम नहीं भूलेंगे। तो चलिए यहाँ से हम इन सभी निकायों के द्वारा वैद्युत स्थितिज ऊर्जाओं की गणना करते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो चार भुजाएँ निर्मित हो रही हैं, चार भुजाओं पर जो चार निकाय निर्मित हो रहे हैं, इन चार निकायों की वैद्युत स्थितिज ऊर्जाएँ समान होंगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये वर्गाकार आकृति है। तो वर्गाकार आकृति है तो इसकी कुछ भुजा मान लेते हैं तो इसकी भुजा की लंबाई को हम ए मान लेंगे। तो यहाँ से प्रत्येक भुजा की लंबाई ए हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इनकी प्रत्येक भुजा की लंबाई ए हो जाएगी और प्रत्येक भुजा पर समान आवेश है। देखिए यहाँ पर प्लस क्यू माइनस क्यू है, इस भुजा पर भी प्लस क्यू माइनस क्यू है, इस भुजा पर भी प्लस क्यू और माइनस क्यू है और यहाँ भी प्लस क्यू और माइनस क्यू है, यानी प्रत्येक भुजा पर समान आवेश है और समान दूरियाँ हैं। तो इन चारों भुजाओं की जो वैद्युत स्थितिज ऊर्जाएँ होंगी, इनकी ऊर्जाएँ भी समान होंगी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम एबी निकाय, बीसी निकाय, सीडी निकाय और डीए निकाय, इन चारों निकायों की ऊर्जा को एक साथ कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से U की वैल्यू हो जाएगी one upon four pi epsilon zero. अब यहाँ पर देखिए, आवेशों की हम बात कर लेते हैं। तो प्रत्येक भुजा पर प्लस क्यू और माइनस क्यू आवेश है। तो यहाँ पर जब आवेशों को हम लिखेंगे तो इनके चिन्हों के साथ लिखेंगे। देखिए यहाँ पर क्यू लिखेंगे और यहाँ पर गुणे में माइनस क्यू लिखेंगे और बटे में हम दूरी लिखेंगे। तो दूरी की वैल्यू कितनी होगी? देखिए हर एक भुजा की लंबाई समान होगी, तो यहाँ पर दूरी की वैल्यू ए लिख देंगे।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे चार से गुणा कर देंगे क्योंकि सभी का मान समान है तो चार से गुणा कर देंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर इतने सारे निकायों की स्थितिज ऊर्जा पता चल गई। अब हम विकर्णों की स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम एसी की स्थितिज ऊर्जा को कैलकुलेट करेंगे। तो एसी के लिए जो स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करेंगे तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा one upon four pi epsilon zero into. अब आवेशों की हम बात करते हैं तो एसी के एक बिंदु पर यानी ये बिंदु पर क्यू आवेश है और सी बिंदु पर प्लस क्यू आवेश है, यानी दोनों पर समान आवेश है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे क्यू इंटू क्यू बटे दूरी। अब यहाँ पर देखिए दूरी कितनी होगी, तो ये एक वर्ग है और वर्ग के विकर्ण की जो लंबाई होती है इसका मान होता है भुजा अंडर रूट टू। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ए अंडर रूट टू। तो यहाँ पर जो दूरी हो जाएगी इसकी वैल्यू हो जाएगी ए अंडर रूट टू। अब हम डीबी निकाय के द्वारा उत्पन्न होने वाली स्थितिज ऊर्जा की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू के लिए फार्मूला होगा one upon four pi epsilon zero. अब Q1 और Q2 की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पर देखिए डीबी निकाय है, एक बिंदु पर माइनस क्यू आवेश है और दूसरे बिंदु पर भी माइनस क्यू आवेश है, इन दोनों का हम गुणनफल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर हम माइनस क्यू गुणे माइनस क्यू इन दोनों का गुणा कर देंगे और बटे में हम दूरी लिखेंगे। तो दूरी की वैल्यू हो जाएगी भुजा करणी में दो, भुजा अंडर रूट टू हो जाएगी। देखिए ये भी एक विकर्ण है, तो इसके लिए जो दूरी हो जाएगी इसकी वैल्यू हो जाएगी ए अंडर रूट टू। अब यहाँ पर इसी टर्म को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से देखिए जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी, देखिए हर टर्म में one upon four pi epsilon zero common है, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी one upon four pi epsilon zero, इसे हम कॉमन ले लेंगे। और कोष्ठक के अंदर क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है q इंटू माइनस क्यू, इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस क्यू स्क्वायर, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी minus four Q square upon A. अब यहाँ पर देखिए दूसरे टर्म में क्या हो जाएगा, दूसरे टर्म में हो जाएगा Q square upon A under root two, और तीसरे टर्म में हो जाएगा देखिए माइनस क्यू गुणे minus Q minus minus plus हो जाएगा, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी Q square upon A under root two. तो यहाँ से इस प्रकार से यू की वैल्यू मिल जाएगी। अब इसे थोड़ा सा हम और सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी u is equal to one upon four pi epsilon zero. अब यहाँ पर हर एक टर्म में क्यू स्क्वायर दिया हुआ है, इसे हम कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ से क्यू स्क्वायर कॉमन हो जाएगा। और कोष्ठक के अंदर क्या होगा, तो देखिए यहाँ से हो जाएगा चार बटे ए यानी minus four upon A plus one upon A under root two plus one upon A under root two. अब यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी Q square upon four pi epsilon zero. अब यहाँ पर देखिए यहाँ से वैल्यू हो जाएगी minus four upon A plus, अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर इसका जो एलसीएम होगा इसका मान हो जाएगा ए अंडर रूट टू और यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी टू।
अब यहाँ पर देखिए, अगर कहीं टू लिखा हो तो इसे हम क्या लिख सकते हैं? इसे हम लिख सकते हैं under root two into under root two. इन दोनों वैल्यू को एक साथ हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपको टू लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पर टू लिखा हुआ है तो इसे भी हम लिख सकते हैं under root two into under root two. यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए, अगर कहीं टू लिखा हो तो उसे हम under root two under root two लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डायरेक्ट लिख दिया है। अब यहाँ पर देखिए, एक अंडर रूट टू से दूसरा अंडर रूट टू कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी q square upon four pi epsilon zero into, यहाँ पर हो जाएगा माइनस चार बटे ए प्लस, यहाँ पर देखिए हो जाएगा under root two upon a, और यहाँ पर हम कोष्ठक बंद कर देंगे। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से u की हमें एक नई वैल्यू मिल जाएगी और यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी u is equal to, यहाँ पर देखिए a को हम कॉमन ले लेंगे यानी बाहर निकाल लेंगे, तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा q square upon four pi epsilon zero into a, और यहाँ पर कोष्ठक के अंदर क्या होगा, देखिए कोष्ठक के अंदर हो जाएगा माइनस चार प्लस अंडर रूट टू। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ये मान प्राप्त हुआ है इसे हम थोड़ा सा चेंज करके भी लिख सकते हैं। यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ से हम माइनस को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी minus q square upon four pi epsilon zero into a, और यहाँ पर कोष्ठक के अंदर हो जाएगा चार माइनस अंडर रूट टू। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो चित्र ए निर्मित हो रहा है, यानी चित्र ए के द्वारा जो निकाय निर्मित हो रहा है, इसके द्वारा जो स्थितिज ऊर्जा की वैल्यू है इसे हमने कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम चित्र बी की बात करेंगे, यानी चित्र बी में जो निकाय निर्मित हो रहा है इसके द्वारा हम उत्पन्न होने वाली स्थितिज ऊर्जा की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी एक वर्गाकार आकृति निर्मित हो रही है, तो वर्ग की जो प्रत्येक भुजा होगी वह समान होगी और इसे हम स्मॉल ए से व्यक्त कर देंगे, यानी प्रत्येक भुजा की जो लंबाई होगी वह स्मॉल ए हो जाएगी। और यहाँ पर जो विकर्ण निर्मित हो रहा है, विकर्ण की लंबाई हो जाएगी भुजा अंडर रूट टू, यानी ए अंडर रूट टू। अब यहाँ पर देखिए, हम स्थितिज ऊर्जा की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ भी छह निकाय निर्मित हो रहे हैं और इन छह निकायों की अलग अलग ऊर्जाएँ होंगी। तो यहाँ पर छह निकायों की जो ऊर्जाएँ होंगी इसे हम यू से व्यक्त कर देंगे। अब यू की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखिए इसके लिए फार्मूला होता है one upon four pi epsilon zero into Q one into Q two upon R, और इसी फार्मूले की सहायता से हम सभी वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी one upon four pi epsilon zero, ये टर्म कॉमन हो जाएगा, हर जगह समान रहेगा, इसे हम कॉमन ले लेंगे। और यहाँ पर कोष्ठक के अंदर क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये बिंदु ए हो गया, ये बिंदु बी हो गया, ये बिंदु सी हो गया और ये बिंदु डी हो गया। तो यहाँ पर ए बी के द्वारा जो निकाय निर्मित हो रहा है इसकी स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करेंगे। तो इसकी स्थितिज ऊर्जा हो जाएगी Q one into Q two upon A, यानी दूरी, ये दूरी लिख देंगे, दूरी है ए।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो दूसरा निकाय है वह BC है, तो BC के द्वारा स्थितिज ऊर्जा की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर one upon four pi epsilon zero common लिया है और यहाँ पर आवेशों की वैल्यू को लिखेंगे। तो एक आवेश प्लस क्यू है और दूसरा माइनस क्यू है और बटे में दूरी लिख देंगे। तो दूरी की वैल्यू यहाँ पर भी ए ही होगी, तो यहाँ पर हम दूरी लिख देंगे प्लस यहाँ पर देखिए CD के द्वारा जो निकाय निर्मित हो रहा है इसकी वैल्यू को लिखेंगे। तो यहाँ से one upon four pi epsilon zero common है और यहाँ से लिखेंगे माइनस क्यू गुणे माइनस क्यू। देखिए हर एक बिंदु पर माइनस क्यू आवेश है तो यहाँ पर इसे लिख देंगे और बटे में दूरी हो जाएगी प्लस। अब यहाँ पर देखिए डीए के द्वारा जो निकाय निर्मित हो रहा है इस एनर्जी को भी हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर एक बिंदु पर माइनस क्यू आवेश है और दूसरे बिंदु पर प्लस क्यू आवेश है और बटे में हम दूरी लिख देंगे प्लस। अब यहाँ पर देखिए, अब हम विकर्णों की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम विकर्ण एसी की बात करते हैं। तो एक बिंदु पर प्लस क्यू और दूसरे बिंदु पर माइनस क्यू आवेश है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे क्यू इंटू माइनस क्यू और बटे में दूरी लिखेंगे और दूरी की वैल्यू दी है ए अंडर रूट टू, तो यहाँ पर हम ए अंडर रूट टू लिख देंगे प्लस। अब हम दूसरे विकर्ण की बात करते हैं, यानी डी और बी विकर्ण की बात करेंगे। तो यहाँ पर एक बिंदु पर माइनस क्यू और दूसरे बिंदु पर प्लस क्यू है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस क्यू गुणे क्यू और बटे में दूरी लिखेंगे और दूरी हो जाएगा ए अंडर रूट टू। और यहाँ पर अब हम इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जब हम इस पूरे टर्म को सॉल्व करेंगे तो यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी, देखिए one upon four pi epsilon zero, इसे हम कॉमन ही रखेंगे। तो यहाँ से इस वैल्यू को हम कॉमन रखेंगे और कोष्ठक के अंदर मान क्या प्राप्त होगा, तो q इंटू क्यू, यहाँ पर q इंटू क्यू लिखा हुआ है, यहाँ से हो जाएगा q square upon a plus. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है q इंटू माइनस क्यू, तो यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी minus q square upon a plus. अब यहाँ पर देखिए minus q into minus q, इसकी वैल्यू हो जाएगी q square upon a plus. अब यहाँ पर माइनस क्यू इंटू क्यू, इसकी वैल्यू हो जाएगी minus q square upon a plus. अब यहाँ पर देखिए क्यू इंटू माइनस क्यू, इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस क्यू स्क्वायर अपॉन भुजा अंडर रूट टू, यानी ए अंडर रूट टू। अब यहाँ पर देखिए प्लस करके यहाँ पर वैल्यू लिखेंगे माइनस क्यू इंटू क्यू, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी minus q square upon a under root two. और यहाँ पर इस वैल्यू को हम एक बार फिर से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म में माइनस है, यहाँ पर प्लस के साथ गुणा है, ये टर्म माइनस हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर ये प्लस के साथ माइनस है, ये भी टर्म माइनस हो जाएगा और यहाँ पर ये टर्म भी माइनस हो जाएगा और ये टर्म भी माइनस हो जाएगा। तो यहाँ से हमें मान कुछ इस प्रकार से प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए q square upon a minus q square upon a, ये टर्म कैंसिल हो जाएगा। इसी प्रकार से q square upon a minus q square upon a, ये टर्म भी कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से हमें मान क्या प्राप्त होगा, देखिए यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी u is equal to one upon four pi epsilon zero और यहाँ पर कोष्ठक के अंदर हमें मान प्राप्त होगा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है minus Q square upon A under root two minus Q square upon A under root two. तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा ए अंडर रूट टू और यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा माइनस टू क्यू स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए वही काम हम फिर से करेंगे, यानी अगर कहीं पर लिखा हो दो कहीं पर लिखा हो तो इसे हम लिख सकते हैं under root two into under root two. तो इस प्रकार से हम यहाँ पर ऐसे ही इस टर्म में भी यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से u की वैल्यू हो जाएगी u is equal to one upon four pi epsilon zero और यहाँ पर कोष्ठक के अंदर मान प्राप्त होगा। यहाँ पर देखिए दो की जगह पर हम लिखेंगे under root two into under root two into Q square upon A under root two. अब यहाँ पर देखिए एक अंडर रूट टू से दूसरा अंडर रूट टू कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर हम ए को कॉमन ले लेंगे और क्यू स्क्वायर को भी कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ से हमें u की वैल्यू मिल जाएगी और यहाँ पर u की वैल्यू हो जाएगी u is equal to minus under root two into Q square upon four pi epsilon zero into A. तो इस प्रकार से यहाँ पर जो बी निकाय निर्मित हो रहा है, इस बी निकाय के द्वारा स्थितिज ऊर्जा की वैल्यू को हमने कैलकुलेट कर लिया।